गिरगिट की तरह रंग बदलने वाला इंसान कभी भी वफादार नहीं हो सकता, यह बात हमेशा याद रखना। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपका अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, vrishabh rashi वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और ख़ास कार्यक्रम साबित होगा। जी हाँ, आज हम बात करेंगे आपके साप्ताहिक राशिफल के बारे में, आपके वीकली प्रेडिक्शन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, साल 2024 का पहला सप्ताह यानी कि 1 जनवरी से लेकर के 7 जनवरी तक का समय आप लोगों के लिए किस प्रकार से गुजरने वाला है, इन 7 दिनों में क्या कुछ बड़ा आपको अपने जीवन में चमत्कार के रूप में घटित होता हुआ दिखाई देगा, किन किन क्षेत्रों में आपको इस समय विशेष तौर पर सफलता की प्राप्ति होगी, लाभ की प्राप्ति होगी और किन किन बातों का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है, ये तमाम प्रकार की जानकारी आपको आज के इस कार्यक्रम में बताएंगे और यह भी बताएंगे कि इस सप्ताह के प्रभाव को और ज़्यादा श्रेष्ठ बनाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए क्या आपको करना चाहिए। इसलिए कार्यक्रम को अंत तक देखने का प्रयास कीजिए, यह आपकी जिम्मेदारी बनती है अगर आप भी एक vrishabh rashi के जातक हैं तो। और दोस्तों, अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के अंदर आपको नंबर मिल जाएगा, जहां से आप संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का बिल्कुल विस्तार पूर्वक विश्लेषण करवा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, साप्ताहिक राशिफल में मूल रूप से चंद्रमा के गोचर की गणना बेहद ही ज़्यादा जरूरी हो जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि चंद्रमा जो होते हैं ना, वह हमारे मन के कारक ग्रह होते हैं। जिस प्रकार से चंद्रमा का गोचर होता है सवा दो दिन में बहुत जल्दी अन्य ग्रहों की तुलना में, ठीक उसी प्रकार से हमारे मन की भी तो गति है। इसलिए दैनिक जीवन में जो भी घटनाएं घटित होती है उसके पीछे कहीं ना कहीं और सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा का ही हाथ होता है। इसलिए दोस्तों, चंद्रमा को समझना बेहद ही आवश्यक है, उसके गोचर को। कब? तो वीकली प्रेडिक्शन में। अगर इस सप्ताह चंद्रमा की स्थिति के बारे में बात की जाए, गोचरीय स्थिति के बारे में, तो दोस्तों सप्ताह के शुरुआत के जो 2 दिन होंगे, 1 और 2 तारीख, इन 2 दिनों में चंद्रमा singh राशि के ऊपर गोचर करेंगे और इस राशि में गोचर करते हुए चंद्रमा पर देवगुरु बृहस्पति की पंचम दृष्टि पड़ेगी। परिणाम स्वरूप यह चंद्रमा बलवान होकर के आपके आत्मविश्वास, आपके कॉन्फिडेंस में वृद्धि करेंगे। कुछ महत्वपूर्ण निर्णय आप इस समय ले सकते हैं।
तो वहीं सप्ताह के मध्य पड़ाव में यानी कि 3 और 4 तारीख को चंद्रमा का गोचर kanya राशि के ऊपर होगा, जहां पर पहले से ही केतु महाराज गोचर कर रहे हैं। केतु के द्वारा चंद्रमा यहां पर पीड़ित होंगे। परिणाम स्वरूप यह समय आपके लिए कुछ गलतफहमियां उत्पन्न करने वाला समय साबित हो सकता है, इसलिए विशेष तौर पर आपको थोड़ा सावधान और सचेत रहने की आवश्यकता है। तो वहीं दोस्तों, सप्ताह के अंतिम पड़ाव में 5 और 6 तारीख को चंद्रमा tula राशि के ऊपर गोचर करेंगे। tula राशि के ऊपर गोचर करते हुए चंद्रमा पर देवगुरु बृहस्पति की पूर्ण सप्तम दृष्टि पड़ेगी और यहाँ पर चंद्रमा भी अपनी पूर्ण सप्तम दृष्टि से देवगुरु बृहस्पति को देखेंगे। परिणाम स्वरूप यह एक राजयोग होगा, दृष्टि संबंध वाला राजयोग, जिसे गज केसरी राजयोग कहा जाता है। यह आपके लिए अद्भुत और सकारात्मक परिणाम देने वाला साबित होगा। तो वहीं सप्ताह के आखिरी दिन यानी कि 7 तारीख को चंद्रमा का गोचर vrischik राशि के ऊपर होगा और vrischik राशि जो होती है ना दोस्तों, वह चंद्रमा की नीच राशि होती है, तो फिर भी यह समय आपके लिए थोड़ा चुनौतीदायक साबित हो सकता है। तो देखिए, मूल रूप से आप लोगों के लिए यानी कि mithun राशि वालों के लिए देखा जाए तो ये सॉरी vrishabh राशि वालों के लिए इस समय चंद्रमा शुरुआत के जो 2 दिन होंगे, 1 और 2 जनवरी को आपकी कुंडली के चतुर्थ स्थान में गोचर करेंगे। चतुर्थ स्थान में गोचर करते हुए चंद्रमा देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि से दृष्ट होंगे। परिणाम स्वरूप यह आपके भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि कराने वाले साबित होंगे। इस समय माता के साथ आपके तालमेल बेहतर होंगे। माता का आशीर्वाद और स्नेह आपको प्राप्त होगा। अगर आप इस समय अपनी माता के द्वारा कही गई बातों को मानते हैं, अपनी माता की सलाह के अनुसार कोई भी कार्य करते हैं, तो निश्चित तौर पर वहां आपको सफलता की प्राप्ति होगी। यह समय भूमि, भवन, मकान, वाहन इन क्षेत्रों में भी वृद्धि कराने वाला साबित होगा। अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, कोई मकान या वाहन खरीदना चाहते हैं, तो आप अपनी माता के नाम पर खरीदिए, वहाँ पर विशेष तौर पर आपको <clears throat> लाभ की प्राप्ति होगी। यहाँ पर चतुर्थ स्थान में गोचर करते हुए चंद्रमा का जो प्रभाव होगा वह उन लोगों के लिए भी काफ़ी श्रेष्ठ कहा जा सकता है जो पॉलिटिशियन है, राजनीति के क्षेत्र में कार्यरत हैं। उन लोगों को इस समय जनता का पूरा सपोर्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ विद्यार्थियों के लिए भी समय काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा है। इस समय सभी विद्यार्थी अपने मन को एकाग्रचित करके, स्थिर करके पढ़ाई करेंगे, जिसका परिणाम उन्हें सकारात्मक तौर पर देखने को मिलेगा। यानी कि विद्यार्थियों के लिए भी समय काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। इस समय आप खुद अपने धन को उपार्जित करेंगे, यानी कि अपनी मेहनत, लगन और बुद्धिमत्ता से बहुत बड़ा धन आने के रास्ते बना लेंगे।
तो वहीं दोस्तों, कार्य क्षेत्र में चंद्रमा का प्रभाव होगा, दृष्टि प्रभाव। परिणाम स्वरूप यहाँ पर या आपके कार्य क्षेत्र में जो भी समस्याएं और परेशानी अभी तक आ रही थी, पहले तो उसे दूर करेंगे, उसके पश्चात आपके कार्य क्षेत्र के वातावरण को काफ़ी खुशनुमा और आपके अनुकूल बना देंगे। इस समय चाहे वह आपके उच्च अधिकारी हो, चाहे आपके जूनियर हैं, वे सभी के सभी आपके लिए सहयोगी साबित होंगे। उनका सहयोग पूर्ण रूप से आपको इस समय प्राप्त होगा। जो जातक लंबे समय से गवर्नमेंट जॉब, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों को भी इस सप्ताह कोई गुड न्यूज़ की प्राप्ति हो सकती है। यह सप्ताह आपके जीवन में धन के दृष्टिकोण से, लाभ के दृष्टिकोण से अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। कार्य क्षेत्र में जब चंद्रमा देखेंगे और देवगुरु बृहस्पति जब चंद्रमा को देखेंगे तो निश्चित तौर पर कार्य क्षेत्र में आपको कोई बड़ा धन इस समय प्राप्त होने वाला है। तो वहीं दोस्तों, सप्ताह के अगर मध्य पड़ाव के बारे में बात की जाए तो चंद्रमा आपकी कुंडली के पंचम भाव में गोचर करेंगे और यहाँ पर केतु से पीड़ित होंगे। परिणाम स्वरूप यह आपकी संतान को लेकर के आपकी चिंता को बढ़ा सकता है। जी हाँ, संतान को लेकर के थोड़ा बहुत आप चिंतित हो सकते हैं, कुछ गलत फहमियाँ उत्पन्न हो सकती है, चाहे वह लव लाइफ के क्षेत्र में हो या फिर संतान के क्षेत्र में। इसका आपको विशेष तौर पर ख्याल रखना है। कोई भी फैसला या डिसीजन लेने से पहले हर पहलू का अच्छे से निरीक्षण कर लीजिए, तब अगर आप कोई फैसला लेते हैं तो वह आपके अनुकूल होगा। पंचम भाव आपकी सफलताओं का होता है, कहीं ना कहीं आपकी बुद्धिमत्ता, आपके ज्ञान, परिणाम स्वरूप यहाँ पर आपका मन अस्थिर रहेगा। केतु के प्रभाव में कुछ भटकाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसका भी आपको विशेष तौर पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। हालांकि लाभ भाव में राहु का प्रभाव रहेगा और चंद्रमा से दृष्ट होंगे। जो चंद्रमा होते हैं ना, वो हमारे धन के प्रवाह के कारक होते हैं। तो ऐसे में आपका जो धन का प्रवाह होगा, डेली इनकम, उसमें अचानक ही वृद्धि हो जाएगी। और आपकी कोई इच्छा है, कोई ऐसी मुराद जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है, तो वह इच्छा भी इस समय राहु और चंद्रमा की कृपा से पूरी हो जाएगी। बड़े भाई बहनों के साथ कुछ गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती है, इसका आपको विशेष तौर पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो वहीं सप्ताह के अंतिम पड़ाव में यानी कि पाँच और छः तारीख को चंद्रमा का जो गोचर होगा वह आपके छठे स्थान में होगा, आपकी कुंडली के। यहाँ पर छठे स्थान में गोचर करने वाला चंद्रमा वैसे तो उतना ज़्यादा बलवान नहीं होता, लेकिन देवगुरु बृहस्पति के साथ दृष्टि संबंध बना करके एक राजयोग का निर्माण करेंगे तो इसका फल तो आपको प्राप्त होगा। तो ऐसे में यह जो राजयोग होगा यह आपको रोग से, ऋण से और शत्रु, इन तीनों चीज़ों से बचाने का प्रयास करेगा। जी हाँ, अगर आपको सेहत से संबंधित कोई समस्या है तो उससे आपको छुटकारा मिलेगा, शत्रु इस समय आपका शांत हो जाएगा। इसके अलावा देखा जाए तो किसी से आपने कोई लोन या कर्ज ले रखा हुआ है तो उससे भी कोई समस्या आपको नहीं होगी। बारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे जहां पर देवगुरु बृहस्पति हैं, तो इस समय कुछ दान पुण्य के कार्यों में आप अपना पैसा लगा सकते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो यह समय विदेश जाने के लिए भी काफ़ी अनुकूल साबित होगा। वह जातक जो नौकरी करने के लिए, बिजनेस व्यापार करने के लिए या फिर पढ़ाई लिखाई करने के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उन लोगों को कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। फिर भी इस सप्ताह को और ज़्यादा श्रेष्ठ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? ओम सुम शुक्राय नमः, इसका तीन, पाँच या सात माला रोजाना जाप कीजिए और शुक्रवार के दिन देवी के मंदिर में जाकर के एक लाल पुष्प उन्हें अर्पित करें। यह सप्ताह आपके लिए काफ़ी श्रेष्ठ साबित होगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।